नमस्कार दोस्तों, welcome to ClassTestUPSC. इस वीडियो में बेसिकली एथिकल कोट डिस्कस करेंगे, इमोशनल इंटेलिजेंसी डिस्कस करेंगे और लास्ट में ethical case study डिस्कस करेंगे। ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और इस वीडियो का रिव्यू दीजिए। चलिए, आज का एथिकल कोट है कि true knowledge is not attained by thinking, it is attained by what you are और what you want to become. ये अरविंदो घोष के द्वारा दिया गया कोट है। इसका मतलब है ना कि आपको सच्चा ज्ञान सोचने से प्राप्त नहीं होता है। आप क्या हो ना अभी प्रेजेंट के टाइम में, आप उसको एक्सेप्ट कीजिए। हाँ, मुझे इम्प्रूवमेंट का ज़रूरत है और मेरे को क्या गोल है जीवन में, आप उसको इम्प्रूव करने पे फोकस कीजिए कि मेरे को लाइफ में वो बनना है, ठीक ना, तो मेरे को इतना इम्प्रूवमेंट का ज़रूरत है, इतना हार्डवर्क का ज़रूरत है। बेसिकली ये कोट का मतलब है। चलिए नेक्स्ट, बेसिकली आज का एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है इमोशनल इंटेलिजेंसी। बने रहिए और एकदम ध्यान से सुनिएगा, और अच्छा लगे इस वीडियो तो सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा। बेसिकली इमोशनल इंटेलिजेंसी का मतलब क्या है ना कि आपका जो भी अंदर का इमोशन है उस पर आपका कैसा कंट्रोल है, या आप उसको इंटेलिजेंसी अपना लगाकर उसे कंट्रोल कर रहे हो या तो आप कंट्रोल नहीं कर रहे हो। तो जस्ट एक एथिकल कोट भी है कि either you regulate your mind और mind will regulate you. Okay, तो बेसिकली ये इमोशनल इंटेलिजेंसी पे है कि आप माइंड को रेगुलेट करो या तो आप माइंड आपको रेगुलेट करेगा। तो बेसिकली इसका डिफिनेशन आप क्या कर सकते हो, बेसिकली इमोशनल इंटेलिजेंसी क्या है ना, एबिलिटी है एक आपका। अगर आप इंटेलिजेंस पर्सन हो, इमोशनल इंटेलिजेंस पर्सन हो, इसका मतलब है आपके पास एबिलिटी है रिकॉग्नाइज करने का, अंडरस्टैंड करने का, मैनेज करने का उस इमोशन को, अपना इमोशन को और अदर इमोशन का भी। इसमें बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है, आपका इमोशन भी और अदर का इमोशन भी। तो ये एक इमोशनल इंटेलिजेंसी की एबिलिटी है। एबिलिटी, एबिलिटी पे फोकस कीजिए। इस चीज़ को आपका जो भी इमोशन है उसको रिकॉग्नाइज भी कीजिए, आप दूसरे का भी इमोशन क्या रिकॉग्नाइज कीजिए, अपना भी समझिए इमोशन कि मेरा इमोशन क्या चाहता है, दूसरे का भी आप समझिए, और दोनों को बीच में तालमेल बैठा के अपना <laughs> ज़िंदगी को ड्राइव कीजिए। ये है emotional intelligence. Basically example same अभी मैंने बताया कि आपको अगर इसको हैंडल करना है ना, तो आप स्ट्रेस को हैंडल करना है ना, तो बेसिकली आपको पॉजिटिव एटीट्यूड रहना पड़ेगा। Positive attitude all the time. आप अपने बारे में अवेयर होइए कि आपका इमोशन क्या चाहता है, बेसिकली रॉन्ग साइड है या राइट साइड है। राइट साइड है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर रॉन्ग साइड है ना तो आप पॉजिटिव एटीट्यूड अपनाइए और इस वीडियो में बने रहिए। मैं आपको बताऊंगा कैसे पॉजिटिव एटीट्यूड को डेवलप करते हैं और कैसे इमोशनल इंटेलिजेंसी को भी डेवलप करते हैं।
जैसे कैसे डेवलप करते हैं, तो मैं बताऊं कि सबसे पहले आप अपने आप को मेज़र कीजिए, मेज़र कीजिए, ओके, मेज़र कीजिए आप सबसे पहले, और मेज़र करके उस पर वर्क करना स्टार्ट कीजिए। अदर, अदर का इमोशन के पे भी मेज़र कीजिए, अपना भी मेज़र कीजिए और उस पर वर्क कीजिए कि क्या है, मैं क्या सोच रहा हूँ, वो क्या सोच रहे हैं, ठीक है ना। तो आप लोग क्या है कि एक दूसरे के बीच में कम्युनिकेट कीजिए, कम्युनिकेट कीजिए। पहला चीज़ मैंने बताया मेज़र करने के लिए, दूसरा चीज़ मैंने बताया कम्युनिकेट करने के लिए। आप एक कंस्ट्रक्टिव फीडबैक लीजिए एक दूसरे का, एक दूसरे का कंस्ट्रक्टिव फीडबैक कि मेरा इमोशन कैसा है, राइट साइड है या आपका इमोशन राइट साइड है, तो ये कंस्ट्रक्टिव फीडबैक लीजिए। आप एक अच्छा अच्छा वर्च्यू है जैसे कि लव, जैसे कि सिंपैथी किसी को दे रहे हो आप, एम्पैथी दे रहे हो, कंपैशन दे रहे हो, तो ये सब वर्च्यू जो है ना, ये सब वर्च्यू है अपने लाइफ में इनकलकेट कीजिए। ये सब वर्च्यू मैंने क्या बताया, सबसे पहले आप मेज़र कीजिए अपना इमोशन और दूसरे का इमोशन ये क्या है, ओके, सबसे पहला काम। दूसरा काम क्या है कि आप एक दूसरे के बीच में कम्युनिकेट कीजिए, हाँ भैया ये पसंद है तो ये आगे कर सकते हैं। आप एक कंस्ट्रक्टिव फीडबैक कीजिए, अपना कंस्ट्रक्टिव फीडबैक लीजिए, ओके। आप गुड वर्च्यू जो भी है, गुड वर्च्यू है उसको इनकलकेट कीजिए अपने लाइफ में। सिंपैथी एक दूसरे के बीच में, लव एक दूसरे के बीच में, एम्पैथी होना चाहिए, कंपैशन होना चाहिए। आप क्या हैं, इमोशनल इंटेलिजेंसी को डेवलप करने के लिए अपने जीवन में जो भी ग्रेट लीडर्स का टीचिंग जो है ना, ग्रेट लीडर्स का टीचिंग, टीचिंग आप उसको इनकलकेट कर सकते हैं। जैसे गांधी जी का क्या एक्सपीरियंस है अपने लाइफ में, सरदार वल्लभ भाई पटेल का क्या एक्सपीरियंस है लाइफ में, अटल बिहारी वाजपेयी का क्या एक्सपीरियंस है लाइफ में, तो आप इसे इनकलकेट भी कर सकते हैं। आप एक रोल मॉडल को फॉलो कर सकते हैं, अच्छे रोल मॉडल को फॉलो कर सकते हैं। तो ये सबसे क्या है ना, ये सबसे आप, आप डेवलप कर सकते हैं अपने आप को इमोशनल इंटेलिजेंसी। तो सबसे पहले मैं क्या बताया, अपने आप को मेज़र कीजिए और दूसरे का भी इमोशन को मेज़र कीजिए। आप एक दूसरे के बीच में कम्युनिकेट कीजिए, आप एक कंस्ट्रक्टिव फीडबैक लाइए एक दूसरे का। आप एक अच्छे वर्च्यू को फॉलो कीजिए, फॉलो अप कीजिए, जिसमें सिंपैथी, एम्पैथी, लव, कंपैशन हो। आप क्या है कि जो भी ग्रेट लीडर्स का टीचिंग है ना, टीचिंग है ना, सरदार वल्लभ भाई पटेल, अटल बिहारी वाजपेयी, इसको इनकलकेट कीजिए अपने लाइफ में। आप एक रोल मॉडल को फॉलो कीजिए, जैसे मोदी जी भी एक रोल मॉडल हो सकते हैं आपके लाइफ में, ओके। तो ये सब है। चलिए अब इमोशनल इंटेलिजेंसी के बाद आते हैं case study में। एक बहुत ही अच्छा और इंटरेस्टिंग case study है। आप एक आईपीएस ऑफिसर हो, पुलिस ऑफिसर हो, और इस case study में बेसिकली आपके कैपिटल में क्या है कि कम्युनल राइट राइट हुआ है, ओके। तो इसमें क्या है कि 40 पीपल का डेथ हुआ है, 100 से ज़्यादा पीपल घायल हो चुके हैं। इस जो भी, जो भी इस कम्युनल राइट को भड़काए हैं ना, उन्हें ने क्या है कि किसी और स्थान पे माइग्रेट कर गए हैं। अब पुलिस को बहुत ज़्यादा ही प्रेशर है कि आप लॉ को मेंटेन करना, ठीक है, अरेस्ट को एक्यूज़ करना। इसी के संदर्भ में क्या होता है ना कि पुलिस दस पीपल को अरेस्ट कर लेते हैं और जो भी उनको दिखा दस पीपल को अरेस्ट कर लिए। मेन चीज़ क्या है ना कि ये पीपल जो है ना टेन पीपल, ये माइनॉरिटी बैकग्राउंड से है। मैंने भी अपने लाइफ में एक्सपीरियंस किया है कि जब भी कोई क्राइम होता है ना तो पुलिस लोग जो है ना वो अच्छे पीपल के पास ना जाकर वो चले जाएँगे मतलब एकदम माइनर माइनॉरिटी पीपल के पास कि आपने ही क्राइम किया होगा, अगले बार चोरी आपने किया है तो इस बार भी चोरी आपने ही किया होगा। तो ये है। तो आप एक समझिए कि मतलब आप एक पुलिस ऑफिसर हो और पोस्टेड सेम जगह पे किया गया है आपको, तो आपको क्या करना है, आपको आपके पास क्या इसको टैकल करने के लिए आपको पता है कि ये माइनॉरिटी कम्युनिटी का कम्युनिटी का जो भी अरेस्टेड हुए हैं वो सब पीपल हैं, तो आपको बताना है कि आप इसको कैसे टैकल कीजिएगा, आपके पास क्या-क्या ऑप्शन होगा, क्या-क्या ऑप्शन होगा टैकल करने के लिए, और जो भी ऑप्शन होगा ना टैकल करने के लिए आप उसको एवुलेट कीजिए, एवुलेट कीजिए। इसका मतलब क्या है, मेरिट बताइए उसका क्या सही चीज़ है। अगर वो डिसीजन लेते हैं हम, डिसीजन लेते हैं, जैसे आप ये सब ये ली, ये डिसीजन लीजिए, तो इसका बताइए कि क्या सही है क्या गलत है। अगर ये डिसीजन से क्या सही हो सकता है क्या गलत हो सकता है, तो फिर दूसरा डिसीजन क्या सही है क्या गलत है। तो इस तरह से क्या है ना आप इसको एवुलेट कर सकते हैं, एवुलेट कर सकते हैं। उसके बाद क्या है कि आप चूज़ कीजिए कि जो भी आप ऑप्शन बताएँ कि मेरे को इस सिचुएशन में ये ये टैकल करना चाहिए ऐसे, ठीक है ना, तो उसमें से आपको किसको बहुत अच्छा लगता है, मोस्ट अप्रोप्रिएट मतलब सबसे अच्छा कौन सा है वो डिसीजन, तो ये आपको case study में बताना है। तो मैं फिर एक बार बता दूँ, आप एक पुलिस ऑफिसर हो, ठीक ना, आप आपके जो भी है, आप जिस एरिया में पोस्टेड हुए हो कैपिटल में, उस कैपिटल में कुछ दिन पहले कम्युनल राइट हुआ है, उसमें चालीस पीपल का डेथ हो गया है, सौ से पीपल ज़्यादा इंजर्ड हो गए हैं, उसमें पुलिस बहुत ज़्यादा प्रेशर होने के कारण दस पीपल को <clears throat> दस पीपल को अरेस्ट कर लिए हैं। तो इस ये सब आपको चीज़ पता चलता है, ठीक है ना। तो आपके पास क्या ऑप्शन है, क्या ऑप्शन है आपके पास, कैसे आप वर्क कीजिएगा, क्या क्या, क्या एवले उसको फिर आप ऑप्शन को एवलेट कीजिएगा और उसमें से कौन सा एक्शन अच्छा है आपको वो भी बताना है, वो भी बताना है। तो चलिए बात करते हैं कैसे आप इसको इंट्रोड्यूस कीजिएगा। आप इसको सबसे पहले बोलिए कि <clears throat> उसके किस स्टडी के बारे में बोलिए कि कम्युनल राइट हुए थे, चालीस पीपल डेथ किए, सौ पीपल इंजर्ड किए, सिचुएशन बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीम प्रेशर है, एक्सट्रीम प्रेशर है, इनोसेंट पीपल जो है उनको अरेस्ट किया गया है इनोसेंट पीपल को, और हम police, I am a police officer posted in same city. Okay, तो ये आप case study है, केस इंट्रोड्यूस किए, इंट्रोड्यूस कीजिए इसको। सबसे पहले इसका फिर आपने, मैंने पिछले भी वीडियो में बताया कि आप स्टेक होल्डर्स के बारे में लिखिए। जैसे कि इस case study में सबसे पहले पुलिस डिपार्टमेंट है, पुलिस डिपार्टमेंट है, जो भी इस राइट में इन्वॉल्व हैं या पीपल हैं, ठीक ना, वो सब हैं, कुछ अरेस्टेड पीपल भी हुए हैं और हमारा समाज भी इस case study में इन्वॉल्व होंगे। तो इस <clears throat> तो ये सब हुआ। case study के बाद चलिए कि, अ, मैंने आपको बताया था कि आप एथिकल कंसर्न और डायलेमा, कि जैसे अगर आप पुलिस ऑफिसर हैं तो आपके पास दो तरह का ऑप्शन होगा, या तो मैं पुलिस का साथ दूँ या तो पीपल के साथ जाऊँ, ठीक है ना। तो यही देखना है आपको, लॉ एंड ऑर्डर भी मेंटेन करना है, लॉ एंड ऑर्डर भी मेंटेन करना है, ठीक है। आपको जस्टिस भी देना है, आपको लिबर्टी फॉर ऑल भी इंश्योर करना है, आपको फ्रेटर्निटी और ब्रदरहुड भी सोसाइटी से रहना है, आपको रूल ऑफ लॉ भी मेंटेन करना है, ट्रूथ को भी आपको फॉलो करना है, डिग्निटी किसी भी इंडिविजुअल का वो भी आपको देखना है, और आपका सर्विस का integrity, आपका पब्लिक सर्विस उसको भी इंश्योर करना है। तो ये सब एथिकल डिलेमा है आपके पास कि जब भी आप डिसीजन लीजिए तो ये सब के बारे में सोचते रहिए, यार क्या करे क्या करे, ये भी है ये भी है, तो इसमें से किसको चूज़ करे। आप रूल ऑफ लॉ को देखें या फ्रेटर्निटी फ्रेटर्निटी ब्रदरहुड, मतलब माइनॉरिटी के साथ में मतलब ये, ये करें, तो आपको ये सब चीज़ देखने को मिलेगा सर्विस में। <clears throat> सबसे पहले क्या है, क्या ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है, तो आप इसको देखिए। आपके पास <clears throat> जो भी ऑप्शन है, सबसे पहले है कि मतलब एकदम लेस डिसीजन को आप लिखिए। सबसे पहले है कि हम इंटरफेरेंस नहीं करेंगे इसमें, पहला चीज़, मतलब जो भी कानून होगा वो देखेगा, ठीक है ना, इस, इस चीज़ को। तो इसका अच्छा है कि जो भी स्थिति है वो बना हुआ रहेगा, स्टेटस क्यू मेंटेन रहेगा। लेकिन इसका डीमेरिट क्या है ना कि आप इनजस्टिस कर रहे हो, आप एक आईपीएस ऑफिसर हो, पुलिस ऑफिसर हो, और आपको एक्शन लेना चाहिए, लेकिन आप उसको अवॉइड कर रहे हो। तो ये पहला ऑप्शन है कि आप इंटरफेरेंस नहीं करोगे, इसका मेरिट बताएं, डीमेरिट बताएं। सेकेंड ऑप्शन ये है कि आप पब्लिश करो कि कौन सा पीपल को पुलिस ने अरेस्ट किया है, अरेस्ट किया है, ठीक है ना। तो ये पब्लिश करने से क्या है ना कि आप ट्रूथ को आउट करोगे। लेकिन इसका क्या है ना कि आपको जो भी है मीडियाज़ के सामने इंफॉर्मेशन लीक हो सकता है, वायलेशन फिर ज़्यादा इंक्रीज हो सकता है, ठीक है। जो भी अपना सर्विस कंडक्ट रूल है उसका भी वायलेट आप करोगे। तो ये सब सेकेंड ऑप्शन है। थर्ड ऑप्शन आपके पास है कि आप क्या है कि जब भी आप जो भी शेयरिंग इन्फॉर्मेशन करोगे ना तो आपका इन्वेस्टिगेशन में कॉन्फिडेंस आएगा, आपको हर चीज़ सब चीज़ को पता चलेगा क्या प्रोसेस है क्या नहीं है, ठीक है। इन्वेस्टिगेशन में आपको पता चलेगा जब आप शेयरिंग इन्फॉर्मेशन करोगे। तो ये एक प्रोसेस ऑफ जस्टिस है शेयरिंग इन्फॉर्मेशन करना। लेकिन आप जो एक्सपोज कर रहे हो ना, एक्सपोज कर रहे हो ना, ये बेसिकली में मतलब डिपार्टमेंट जो एक्सपोज कर रहे हो ना, ये अनफेयर है, बेसिकली अनफेयर है। हो सकता है कुछ प्राइवेसी मेंटेन भी किया जा सकता हो। ओके, सो आप लास्ट में जैसे मैंने क्या बताया case study के बारे में इंट्रोड्यूस कीजिए, उसके बाद स्टेक होल्डर्स लिखिए, उसके बाद एथिकल कंसर्न लिखिए, उसके बाद क्या है कि आप जो भी ऑप्शन अवेलेबल था मैंने उसको एवेलेट भी किया, उसके बाद है कंक्लूजन, एकदम कंक्लूजन क्रिप्स में लिखिए। जैसे ये एक एथिकल, जैसे एक ये कोट है, कोट है, सत्य को कायम रखना न्याय का महत्वपूर्ण आदर्श और संगठनात्मक भावना के प्रतिबिंब है। जैसे अपहोल्डिंग द ट्रूथ, ट्रूथ है ना, अपहोल्डिंग द सत्य को कायम रखना, तो ये क्या है कि जैसे ideal of justice, organisational spirit, ये सब बेसिकली ये प्रतिबिंब है, ओके, न्याय का। तो आप ये सब बोल सकते हो कि इन द जो भी है मैंने एबव कोर्स ऑफ एक्शन बताया उसमें से जो भी अप्रोप्रिएट है, क्या अप्रोप्रिएट है भाई, ऑब्जेक्टिव, इम्पार्शियलिटी, जस्टिस, ये सबको इंश्योर करना। Okay, thank you for your love और please subscribe, likes and comment this video.